दोस्तों जाएहंद स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी यूटुब चैनल सौफ्ट स्टडी में मैं हूँ सौरब और एक बार फिर से आपके साथ हूँ एक और नई वीडियो को लेकर तो दोस्तों आज है 17 मार्च और 17 मार्च MPTET वर्गतीन का सेकंड सिफ्ट का एक्जाम खतम हो चुका है और इसके बहुत कम कोश्चन अपने पास आ चुके हैं ठीक है तो जितने भी कोश्चन आए हैं डिसकस करेंगे इस वीडियो में और जानेंगे कौन-कौन से टॉपिक है कहां कहां से कौश्चन पूछे गए हैं तो दोस्तों वीडियो आपको डेफिनेटली पसंद आएगी ही क्योंकि दोनस अप्टों का एनलाइसे डेली आपको प्रोवाइड कराया जाता है तो वीडियो पसंद आ है तो जाद जाद लाइक करें शेयर करें चैनल पर नाया है तो सब्सक्राइब करके वेल नॉटिफिकेशन को प्रेस करें यादि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तो चलिए वीडियो में आगे चलते हैं और डिसकस करते हैं कॉस्चन को जो आज पहला कॉस्चन पूछा गया है पहला क्रिकेट बिश्चो कब कब हुआ था पहला क्रिकेट बिश्चो कब कब हुआ था तो पहला एक दिवसी क्रिकेट बिश्चो कब दोस्तों 1975 में हुआ था कहा पर हुआ था तो इंगलेंड में हुआ था और इसमें आठ टीम होने हिस्सा लिया था ठीक है अगला है दोस्तों पहला क्रिकेट बिश्चो कब कब जीत तो यह परेम मंगाल में ज़ते थे थे नेक्स्ट कौस्टिन ढूम के तु कि सदाए पर सर्प्रतम उपग्रा किसे ने बेजा तो यूरोपिय मदिने दूम के तु की सदाए पर सब्रतम उपग्राइ बेजा था ठीक है अगला कोस्टिन जो पूंचा गया सम्ताप मंडल से question पूछा गया था अब यह जो सकता है कि आज की स्प्ट मैं चार question पूछे गये हैं ठीक है इतने चार question पूछ गया है तो ओजोंपर्ड से चम ей बनते हैं जैसे कैं मंटःयल प्रोटोकल हो आपल देखी गई थी ठीक है इसके अलावा ओजोन परत के चरण के चरण का कारण कौन सी कैस बनती है तो CFC के लोरो फिलोरो कारवन ओजोन परत से इतने question आपके याद रखने है question पूछा जा सकता है आने वाले exam ठीक है अगला question जो पूछा गया तो दो से सम्मंदित पूछा गया था ठीक है डी ओडियों से समंंदित question पूछा गया था next question जोस्किंग चुद्र ग्रह के अध्यन को क्या कहते हैं इस परकार का question पूछा करया था ठीक है पुत्तर में कितने परतिसат गुण हस्तानांतरत होते हैं पुत्त्र में पता कि कितने प्रितिसत गुण मिलते हैं कितने प्रितिसत गुण पाय जाते हैं ये question पूछा गया था बालबगास में ठीक है जीन प्याजे से question आया बाइगोस्की से question पूछे गया तब मैं तो प्रतीसत अनुपात समानुपात सल्लीकरण औसत आयू से question पूछे गया ठीक अनुपात प्रतीसत सल्लीकरण औसत और आयू से question पूछे गया थे आपके मैं यह topic रहे थे और हिंदी में अलंकार से समास से question पूछे गया और इसके अलाबा Sanskrit में भी दोस्तों लकार से भी questions Sanskrit देखिए ब्याकरन जो है इसमें जितने भी topic हैं आपके हिंदी और Sanskrit में ये आपको पड़र के जाना है ब्याकरन की इतने भी topic हैं हर एक topic से एक question आपका देखने को मिलता ही exam ठीक है तो दोस्तों ये था आच की वीडियो का सौर्ट रिब्वी अतने ही कॉस्चन अपने पास पहुंचे हैं और यदि आपका एक्जाम था तो कमेंट बॉक्स में कॉस्चन को कमेंट जरूर करें जो यहां पर कबर नहीं किये गए हैं ठीक है कल है दोस्तों 18 मार्च को होली तो 18 मार्च को गैफ है इसके बाद में आपको क्या करना है पढ़ाई करनी है एक एक मिनट आपका कीमति ही यदि आने वाले दिनों में आपका एक्जाम है तो ठीक है एक मिनट में आप पांच कोस्चन याद कर सकते हैं कम सकम और पांच में से यदि तीन कोस्चन भी याद रहते हैं तो दोस्तो तैयारी कहते रहे हैं चैनल पर वीडियो अप्लोडेड हैं ठीक ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही मुलाकात होगी नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए नवश्कार जैहंद वंद्यमात्रम धन्नवाद